आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से bihar d.el.ed के 2nd year के sep रिलेटेड जो है एक फ़ाइल के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। साथ ही साथ आपको इस फाइल के बारे में बताऊंगा और एक बना हुआ फाइल आपको दिखाऊंगा ताकि आपको बनाने में किसी तरह की आपको कोई परेशानी ना हो, कोई दिक्कत ना हो। जैसे कि आपको sep 2 में जो है एक फ़ाइल आपको बनाने होते हैं जो कि होता है बच्चों के सह शैक्षिक विकास का अध्ययन। कहने का अर्थ है कि बच्चा में जो होता है शिक्षा से साथ साथ जो होता है उनके अंदर जो है बहुत सारे ऐसे क्रिएटिविटी होते हैं जो कि निखारने की ज़रूरत होती है, उभारने की ज़रूरत होती है ताकि बच्चा उस फील्ड में आगे जाकर बेहतर कर सके। इसीलिए जो है deled के 2nd year sep में अगर जाते हैं तो आपको जो है बच्चों के सह शैक्षिक विकास के अध्ययन के बारे में आपको कक्षा कक्ष में अध्ययन करना होगा। उसमें से जो है आपको 10 बच्चों को सिलेक्ट करके जो है 10 बच्चों के अंदर एक अच्छा गुण है, क्या क्या अच्छा अच्छा गुण है उसके बारे में जो है आपको लिखना होगा, जो कि आपको sep 2 में करना होता है। तो अभी हम बताने वाले हैं, जैसे देखिए सबसे पहले आप पेज को डेकोरेट करेंगे, बच्चों के सह शैक्षिक विकास का अध्ययन, ये हो गया आपका टॉपिक। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर अपना नाम और अपना क्रमांक, खंड और सत्र लिखकर फिर प्रभारी व्याख्याता का नाम लिख लेंगे। उसके बाद जो है सबसे पहले जो है आप यहाँ पर सह शैक्षिक विकास का परिचय देंगे। सह शैक्षिक विकास का परिचय कहने का अर्थ है कि जो यह सह शैक्षिक विकास है यह क्या है। तो जैसे कि यहाँ देखिए लिखा हुआ है, वैसी गतिविधियां जो शिक्षण के साथ साथ चलती है वह सह शैक्षिक गतिविधियां कहलाती है। विभिन्न विषयों के शिक्षण के साथ साथ बच्चों में सह शैक्षिक क्रियाओं को प्रोत्साहित करना भी शिक्षण कार्य का ही जो है भाग है। कहने का अर्थ है कि शिक्षा के साथ साथ जो है बच्चों में सह शैक्षिक गतिविधियां जो होती है या जो कार्य होती है या शिक्षण जो होता है उसको भी जो है प्रोत्साहित करना एक जो है शिक्षण का ही जो है कार्य का भाग है। क्योंकि बच्चा जो होता है बहुत सारे हुनर में होते हैं बच्चों में, वह हुनर को निखारना भी जो है एक शिक्षक का कर्तव्य है। इसीलिए जो है यह क्रिया इसमें कराई जाती है। आगे देख लेते हैं, इसमें आपको इसी तरह लिखते हुए आगे बढ़ना है। बच्चों में कई तरह की सृजनात्मकताएं क्षमता होती है जो अक्सर किताबी ज्ञान तक ही रह जाती है, लेकिन वही हमेशा शैक्षिक गतिविधियों के साथ साथ पाठ्य सहगामी क्रियाएं पर जोर दे तो बच्चों के जीवन में जिज्ञासा, उल्लास एवं उमंग की बीज जो है बो सकते हैं। कहने का अर्थ है कि हर बच्चों के अंदर जो है कुछ न कुछ खूबी होती है, अगर वह हम खूबी पर भी ध्यान दें तो बच्चे आने वाले समय में भावी जीवन में जो है वो भी क्या करेंगे, उस खूबी में माहिर हो सकते हैं और साथ ही साथ वो अपने उस क्षेत्र में जो है नाम कमा सकते हैं। उस क्षेत्र में जो है जिज्ञासा, उत्साह एवं उमंग के साथ जो है आपसे आकर्षित होकर आपसे कक्षा कक्ष में प्रश्न पूछेंगे और अपने क्रिएटिविटी जो उनका सृजनात्मकता है वो आपको दिखाएंगे करके। इस पर भी जोर देना जरूरी है।
आगे देख लेते हैं तो आपका नेक्स्ट जो इसी में लिखा हुआ है कि सह-शैक्षिक क्रियाएं के अंतर्गत संगीत, देखिए सह-शैक्षिक क्रियाएं के अंतर्गत क्या क्या आता है उसको आप देख ले। संगीत आता है, नृत्य आता है, खेल कूद आता है, हस्तकला, पाक कला, खिलौना बनाना, प्रोत्साह प्रस्तुतता इत्यादि गतिविधियां आते हैं। कहने का अर्थ है कि सह-शैक्षिक गतिविधियों कहने का अर्थ है कि शिक्षा से अलग, मतलब उसमें भी शिक्षा है लेकिन शिक्षा पढ़ाई को छोड़कर जो अन्य तरह की कार्य होते हैं उसको हम लोग सह-शैक्षिक गतिविधियां कहते हैं। उसमें भी जो है शिक्षक को जो है प्रोत्साहित करना चाहिए बच्चों को, साथ ही साथ उमंग उल्लास के साथ जो है बच्चों को प्रेरित करना चाहिए ताकि बच्चा उस क्षेत्र में बेहतर कर सके और भावी जीवन का निर्माण कर सके, साथ ही साथ आने वाले समय में उस क्षेत्र में वो बढ़िया कर पाए, अच्छा कर पाए, क्योंकि हर बच्चा में जो है आपको मालूम है कि कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी होता है। आगे देखते हैं, अब आपको इसी तरह लिखना है सह-शैक्षिक गतिविधियों के प्रकार। इसके प्रकार क्या हो सकते हैं, तो प्रथम प्रकार जो होंगे इंडोर सह-शैक्षिक गतिविधियां, दूसरा जो होंगे आउटडोर सह-शैक्षिक गतिविधियां। सह-शैक्षिक शैक्षिक जो गतिविधियां है उसके जो है दो शामिल होते हैं या दोनों शामिल होते हैं, मतलब इंडोर मतलब जो घर में किया जा सके और जो आउटडोर हो जो मतलब बाहर किया जा सके। ऐसे कहो अब नाचना हो तो घर में भी नाच सकते हैं, बाहर भी नाच सकते हैं, साथ ही साथ अगर कला करना हो तो घर में भी कर सकते हैं, बाहर भी कर सकते हैं। लेकिन अब खिलौना बनाना हो तो घर में बाहर भी बना सकते हैं, खेलना हो तो घर में भी खेल सकते हैं, बाहर भी खेल सकते हैं। तो क्रिएटिविटी जो होता है इंडोर और आउटडोर दोनों होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, जैसे देख लिया अब इंडोर एक्टिविटीज़ में कहने का अर्थ है कि क्या क्या आएंगे। इंडोर मतलब जो घर के अंदर किए जा सकते हैं, जैसे देखिए रंगोली, चित्रकला या चित्रकारी, बुनाई, सजावट, नाटक, संगीत, नृत्य, बुक बाइंडिंग, प्राथमिक चिकित्सा, कला और शिल्प कला, ये आपके क्या हो गए, इंडोर हो गए। अब जो है आउटडोर को देख लेते हैं जो कि बाहर होते हैं। तो आउटडोर देखे क्या होगा, बागवानी बाहर लगाएंगे, व्यायाम बाहर करेंगे, योग, साइकिल चलाना, खेती करना, खो खो इत्यादि, चेतना सत्र, कबड्डी, फुटबॉल और क्रिकेट, ये सभी जो है बाहर खेल सकते हैं। तो इसको आउटडोर गेम कहते हैं या आउटडोर गतिविधि कहते हैं, जो कि घर से बाहर किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं सह-शैक्षिक क्रियाओं का महत्व क्या है, इसका महत्व क्या है। अगर ये deled के सेकेंड वर्ष में दिया हुआ है फाइल के तौर पर तो इसका कुछ ना कुछ महत्व होगा। विद्यालय में क्यों किया जाता है, क्यों प्रशिक्षु जो है विद्यालय में इसके ऊपर फाइल तैयार करते हैं, क्यों वहाँ के बच्चों के जो है सह-शैक्षिक गतिविधियों पर ध्यान देते हैं, क्यों जरूरी है। तो देखिए सह-शैक्षिक गतिविधियों द्वारा बच्चे में निम्नलिखित सकारात्मक गुणों का विकास होता है, इसलिए जो है इसके ऊपर ध्यान दिया जाता है। अब इसका महत्व को देख लेते हैं। सर्वप्रथम इन क्रियाओं के माध्यम से ही बच्चे में अंतर्निहित कौशल की पहचान कर सकते हैं। इस क्रिया के माध्यम से ही जो है बच्चों के अंदर अंतर्निहित कौन-कौन सी जो कौशल गुण छुपा हुआ है या कौशल है उसको हम लोग पहचान कर सकते हैं, ताकि वो उसे बेहतर कर सके, हम उसके कौशल में जो है योगदान दे सके, उसे और मतलब उस कौशल में माहिर बना सके। नेक्स्ट है इस प्रकार की गतिविधियों द्वारा बच्चों में समूह कार्य की क्षमता का विकास कर पाएंगे। मतलब इस प्रकार के जो गतिविधि होता है जिसमें बच्चे खेलते हैं, कूदते हैं या किसी तरह के खिलौना बनाते हैं, तो इसके माध्यम से क्या होता है, बच्चों के अंदर जो है कार्य करने की क्षमता के साथ साथ जो है उनमें समूह में कार्य करने की क्षमता विकसित होता है या सामूहिक कार्य करने की जो है क्षमता विकसित होता है। नेक्स्ट आपका थर्ड नंबर है, सहशैक्षिक गतिविधियों या सहशैक्षिक क्रियाओं से विद्यार्थियों में निर्णय लेने की क्षमता का विकास होता है। बच्चे जब सहशैक्षिक गतिविधियों का जो कार्य करेंगे उसमें जो है खुद वह निर्णय लेने के लिए जो है सक्षम होंगे, सामूहिक कार्य करेंगे तो समूह में कार्य करेंगे तो समूह में बहुत सारे बच्चे होते हैं, वहाँ पर कौन सा निर्णय सही है कौन सा निर्णय गलत है इसका लेने में जो है उनका विकास होगा। अगला जो है आपका चार नंबर, योग करने से बच्चे में मानसिक शक्ति की अनुभूति प्राप्त होती है। अब हम इंडोर और आउटडोर गतिविधियों की बात कर रहे हैं जो कि सहशैक्षिक गतिविधियाँ है, जो कि शिक्षा से रिलेटेड है, साथ ही साथ शिक्षा से अलग हो। आपने फर्स्ट ईयर में बनाया होगा बच्चों से बातचीत का विश्लेषण, तो सेकेंड ईयर में आपको बताना है कि बच्चों के सहशैक्षिक गतिविधियों का अध्ययन, मतलब शिक्षा से अलग हटकर। नेक्स्ट है आपका खेल के माध्यम से बच्चों में शारीरिक एवं मानसिक रूप से फिट महसूस करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों में समय का सही प्रबंध करने की क्षमता का विकास होगा, प्रबंधन करने का क्षमता का विकास होगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका सहशैक्षिक क्रियाओं द्वारा बच्चे का मानसिक, शारीरिक, नैतिक, बौद्धिक यानी सर्वांगीण विकास होगा। बच्चों में क्या होगा, सह जो सहशैक्षिक गतिविधियाँ होगी और उसको अच्छे से करेंगे, आनंद रूप से करेंगे, उल्लास के साथ करेंगे, तो उनके अंदर जो है शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, नैतिक, भावनात्मक सभी प्रकार के जो सर्वांगीण विकास है वह होगा। अब हम बात कर लेते हैं सहशैक्षिक विकास की योजना। अब योजना कैसे बनाएंगे तो देख ले। प्रथम है विद्यालय में एक जैसे सह सहशैक्षिक पक्ष वाले बच्चे का समूह बनाएंगे। मतलब कहने का अर्थ है कि अब देख ले, अगर दस बच्चे हैं तो वहाँ पर दो बच्चे को गाना गाना पसंद है, तीन बच्चे को क्रिकेट खेलना पसंद है, तो ऐसे ऐसे क्या करेंगे, एक समूह बना लेंगे। किस किस बच्चे को किस चीज़ में, किस किस सहशैक्षिक गतिविधियों में भाग में लेने में मज़ा आता है या आनंद आता है, उसकी एक अलग जो है क्या बना लेंगे, ग्रुप बना लेंगे, समूह बना लेंगे। अगला पॉइंट, विद्यालय में शिक्षकों द्वारा साप्ताहिक एवं मासिक कार्यक्रम का आयोजन करवाते रहेंगे। इससे क्या होगा, जब साप्ताहिक और मासिक कार्यक्रम का आयोजन करेंगे तो बच्चे उस सहशैक्षिक गतिविधियों में भाग लेंगे तो उनका जो विकसित होगा क्या होगा, सहशैक्षिक गतिविधियां जो होगा तीव्र गति से विकसित होगा, साथ ही साथ उसमें परिपक्वता आएगी। नेक्स्ट है बच्चों के समय सारणी के साथ सहशैक्षिक गतिविधियों में शामिल किया जाना चाहिए। अब हमको विकास की योजना बनाना है तो योजना में हम ये कर सकते हैं कि सप्ताह में, महीना में करवाएंगे, फिर उनमें क्या करेंगे कि समय सारणी में इसको जोड़ देंगे, लास्ट पीरियड में एक गेम होगा उसमें सहशैक्षिक गतिविधियाँ होगी, ये भी कर सकते हैं। चेतना सत्र के दौरान छोटे छोटे क्विज प्रतियोगिता में शामिल करवाएंगे, ये भी एक हो सकता है। नेक्स्ट है शैक्षिक के साथ साथ खेल कूद एवं स्वच्छता पर विशेष कार्यक्रम करवाएंगे। तो ये सब क्या है, विकास की योजना है, सहशैक्षिक विकास की योजना है। जब बच्चे इस चीज़ को करेंगे तो उनके अंदर क्या होगा, सहशैक्षिक गतिविधियां में और परिपक्व होंगे, परिपक्वता आएगी और मजबूत बनेगा उनका पक्ष। नेक्स्ट अब है सह शैक्षिक विकास की योजनाओं का क्रियान्वयन, कहने का अर्थ है कि अब तो हम योजना बना लिए, अब उसको धरातल पर कैसे लाएंगे, अब उसका यूज कैसे करेंगे, उसी के ऊपर बात करना है। क्रियान्वयन का मतलब वही होता है। नेक्स्ट है आपका पहला पॉइंट, विद्यालय में एक जैसे सह शैक्षिक पक्ष वाले बच्चे का समूह बनाएंगे। सबसे पहले समूह मैंने बना लिया मान लो, अब आगे देखते हैं। विद्यालय में शिक्षकों द्वारा साप्ताहिक एवं मासिक कार्यक्रम का निरंतर आयोजन करवाने जाने लगेगा। अब उस कार्यक्रम का आयोजन कराया जाएगा, उसमें बच्चे भाग लेंगे तो उनका परिपक्व होगा। बच्चे के समय सारणी में सह शैक्षिक गतिविधियों को शामिल किया गया, शामिल कर दिया गया। चेतना सत्र में छोटे छोटे क्विज प्रतियोगिता एवं जो क्रिएटिविटी उनमें है उनको दर्शाया दिखाया गया, ये भी हो गया। पाँच नंबर है, शैक्षिक गतिविधियों के साथ साथ खेल कूद एवं स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया जाने लगा, ये भी दिया जाने लगा। मतलब कि मैंने ये किया तो पहले मैंने योजना बनाया, उस योजना को जो है मैंने उस विद्यालय में बच्चों के ऊपर लागू कर दिया, वही है क्रियान्वयन, इसको लागू कर दिया गया। अब देखिए इसके इसके अंत में देखिए क्या हुआ। अब यहाँ पर देखिए, विद्यालय में इस प्रकार की गतिविधियों के क्रियान्वयन के बाद बच्चों का असामान्यता प्रतिभा सामने आने लगी। जो असामान्य प्रतिभा जो है बच्चों के सामने आने लगी। मैंने कुछ बच्चों का विशेष ध्यान दिया जो कि उनकी प्रतिभा कुछ इस प्रकार की थी। मैंने इतना कुछ किया, मतलब पहले योजना निर्धारण किया, नीति बनाया, फिर मैंने उसका उसका प्रयोग किया, धरातल पर यूज किया, तब मुझे जाकर पता चला कि मैंने उस बच्चों मतलब कुछ बच्चों को मैंने देखा जिसके अंदर जो है यह खूबियाँ, यह जो सहशैक्षिक गतिविधियाँ का जो महत्व था उनमें था, क्रिएटिविटी था, तो मैंने उस कुछ बच्चों का जो है नाम नोट किया। इसी तरह आपको दस बच्चों का बनाना है जो कि मैंने बताया है यहाँ पर। देखिए आप आकर देखिए यहाँ पर सहशैक्षिक गतिविधियाँ मैंने तो देख लिया, प्रयास भी कर लिया, मैंने उस बच्चों का नाम नोट कर लिया, उसमें क्या क्या हुनर थे, क्या क्या सहशैक्षिक गतिविधियाँ था उनमें, उसको मैंने देख लिया, क्या मतलब अलग था उनमें क्रिएटिविटी। देखिए पहला यहाँ पर है हस्तकला। अब देखिए name of student Ankit Kumar, roll number दस, कक्षा फोर, कक्षा फाइव और एड्रेस जो है चिड़ियाघर सोनपुर सारण। यहाँ पर उसके पाता पापा और मम्मी का भी जो है नाम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अंकित कुमार में जो है यह जो है हस्तकला में जो है माहिर थे, कहने का अर्थ है कि इनका हस्तकला जो है बहुत अच्छा था। इसी बारे में जो है यहाँ पर दो पॉइंट लिखा हुआ है। देखिए विद्यालय में विभिन्न गुण वाले बच्चे होते हैं, यह बच्चा हस्तकला में निपुण है, मतलब अच्छा था। यह तार एवं बांस के प्रयोग से टोकरी, खांचा, चटाई आदि बनाने में क्षमता रखता है। इन गुण को निम्नलिखित से आंका गया। बाजार में उपयुक्त सामानों को बेचते हुए देखा जाना, ये सभी चीज़ों से जो है इसने देखा। तो ये हस्तकला में जो है कौन है, अंकित कुमार माहिर है। तो इस तरह आप लिख सकते हैं। इसी तरह आपको वहाँ पर बच्चे दिखेंगे, उसके बारे में लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर सेकंड में है, उसके द्वारा बनाई गई चटाई जो है दोस्तों के गिफ्ट में देना, उसके द्वारा बनाई गई टोकरी चटाई घरों में उपयोग में किया जाना। मतलब ये सब चीज़ें मैंने देखा तो मुझे लगा कि इस बच्चे में जो है यह जो हस्तकला का जो रूप है इसके अंदर बहुत ज़्यादा है और काफ़ी अच्छा है। अब नेक्स्ट दूसरा बच्चा को देख ले, तो दूसरा बच्चा जो है वो नाटक में मतलब जो है प्रतिभान मतलब प्रतिमान है, कहने का अर्थ है कि नाटक में बहुत अच्छा है। Aman Kumar, roll number ten, class eight और कुम्हार टोली सोनपुर, इसका घर कुम्हार टोली सोनपुर है। इसके माता पिता का भी नाम लिख सकते हैं। देखिए यह बच्चा जो है नरखट है, वह नाटक के लिए जो है जान देता है। नाटक में बच्चों के रुचि के निर्णय निम्न प्रमाणों से प्रभावित, जैसे देखिए विद्यालय में साप्ताहिक सांस्कृतिक कार्यक्रम में नाटक में भाग लेना, यह बच्चा जो है हर सप्ताह में जो है कार्यक्रम होता है उसमें नाटक में भाग लेता है। तो कहने का अर्थ है कि इसमें रुचि है इसको सह-शैक्षिक गतिविधियाँ में। फिर है अक्सर अन्य बच्चों के साथ नकल करना, चलचित्र में संवाद याद रखना, उसे बोलना। तो ये सभी चीज़ों को मैंने देखकर मुझे लगा कि ये बच्चे में जो है नाटक के लिए जो है जिज्ञासा है या नाटक के प्रति जो है प्रेम भावना इसके है, तो मैंने इसका नाम यहाँ पर लिख दिया। आगे बढ़ते हैं, चित्रकारी में देखिए मुस्कान कुमारी जो कि रोल नंबर तेईस है, कक्षा तीन की है और मुस्कान कुमारी सोनपुर मेला इसका घर है। तो देखिए चित्रकारी में जो है यह काफ़ी मतलब जो है अच्छी है, क्योंकि मैंने इसे देखा कि होनहार बालिका है, साथ ही साथ जो है इसकी रुचि जो है चित्रकारी में है, यह हमेशा अच्छी अच्छी चित्र बनाती है। मुस्कान की रुचि निम्न प्रकारों से मापा गया। मैंने इसका रुचि जो है कैसे देखा कि इसमें चित्रकारी की है, तो देखिए पहला पॉइंट, सांस्कृतिक कार्यक्रम में हमेशा रंगोली बनाती थी ये। फिर है चित्रकारी प्रतियोगिता में हम हमेशा अव्वल आती है, तो इसका मतलब कहने का अर्थ है कि अव्वल आती है तो इसमें कुछ ना कुछ तो गुण होगा, इसीलिए तो अव्वल आती है। मैंने अपनी कॉपियाँ अपनी कॉपियाँ में विभिन्न प्रकार की आकृतियाँ चित्र हमेशा बनाते रहती है, तो ये सभी चीज़ों को मैंने देखकर लगा कि यह चित्रकारी में जो है माहिर है और सच में यह माहिर थी, इसीलिए मैंने इसका नाम लिखा। आपको वैसे बच्चा का ही नाम लिखना है जो कि सच में माहिर हो, झूठ का नहीं लिखना है। आप आगे बढ़ते हैं। चार नंबर बच्चा जो है वो आपके संगीत में माहिर है। संगीत में जो है कंचन कुमारी रोल नंबर तीन, फिर यहाँ पर रोल नंबर चौदह है, कक्षा तीन रोल नंबर चौदह सोनपुर बरबट्टा, यह संगीत में जो है माहिर है। तो इसमें मैंने लिखा है कि कंचन जो है हमेशा गाना गाती रहती है, खाली समय में खुद गाने लिखती है तथा मन में गुनगुनाती रहती है। उससे बताया कि आगे उसे एक गायक बनना है और अपनी सुरीली आवाज़ों को सबके साथ जो है बांटना है और खुशियाँ बांटना है। कंचन के जो यह गाने की जो संगीत के मन में उसे प्रेम है, इसको इस तरह से पहचाना गया। पहला देखिए, सांस्कृतिक कार्यक्रम में हमेशा गाना गाती है, इसे मैंने जाना कि ये लड़की में जो है गाना गाने के लिए जो होड़ है, मतलब उत्साह है, कक्षा कक्ष में खाली समय में गाना लिखता है या गाना गाती है, इससे यह पता चलता है कि इसके अंदर जो है गाना गाने के लिए रुचि है, यह संगीत संगीतकार बनना चाहती है, मतलब इस तरह की मैंने यहाँ पर लिखा है। फिर आप आगे आपका पाँच नंबर पाक कला। पाक कला कहने का अर्थ है कि इसमें जो है आरती कुमारी है और अभय कुमार है, दो बच्चे हैं इसमें, जो कि बच्चा कक्षा फोर के, एक का रोल नंबर सत्रह, एक का चार है। यह दोनों का घर जो है सोनपुर आदम है। कहने का अर्थ है कि आरती बहुत अच्छा व्यंजन बनाती है पाक कला, क्योंकि आरती को खाना बनाना बहुत अच्छा लगता है और पाक कला प्रतियोगिता में हमेशा विद्यालय में प्रथम स्थान आती है। अक्सर देखा जाता है कि पाक कला में लड़कियाँ ज़्यादा रुचि लेती है, लेकिन मैंने इस विद्यालय में देखा कि एक लड़का भी जो है कम नहीं है, क्योंकि अभय कुमार भी जो है पाक कला में मन लगता है और अच्छे अच्छे व्यंजन बनाता है, वो अपने परिवार के सदस्यों को मदद भी करता है। अब अभय और कंचन में पाक कला की गुण को मैंने कैसे पहचाना, तो देखिए विद्यालय में भोजन बनाने की गुणवत्ता पर कार्य कार्यभार यही संभालते हैं। जब भी जो मिड डे मील की बांटते रहते तो ये भी वहाँ बांटते थे, मज़ा आता था इनको बांटने बांटने में। तो मुझे लगा कि इसके अंदर जो है पाक कला की सही में गुण था और सही में गुण है इसके अंदर। फिर है दोस्तों के बीच हमेशा अच्छे अच्छे व्यंजनों की चर्चा करना, खाने पीने की बातों पर जो है हमेशा ये चर्चा करता रहता था। तो ऐसे मुझे लगा कि इसके अंदर जो है पाक कला के लिए ज़्यादा प्रेम है। तो ये क्या हो गया, इनका सह शैक्षिक गतिविधियाँ में करते रहा। छठा बच्चा का मैंने किया जो कि खेलना पसंद करता था, क्रिकेट।
जो कि शुभम कुमार है, रोल नंबर तीन, पाँच के बच्चे हैं, चिड़ियाघर बाजार सोनपुर के घर है। तो शुभम जो है हमेशा खेलने के लिए जो है उत्सुक था। तो मुझे लगा कि इसके अंदर सह-शैक्षिक गतिविधियाँ हैं, ये सभी बच्चे आगे चल के भा-, भारत के भविष्य हैं। साथ ही साथ इनमें जो है अलग अलग प्रकृति, अलग अलग प्रकार के जो है गतिविधि है, अलग अलग प्रकार के सह-शैक्षिक गतिविधि है, जो कि आने वाले समय में अपने क्षेत्र में जो है बेहतर कर सकेंगे। इसलिए मेरा यह आशय बनता है कि इनका मूल्यांकन सही ढंग से करे, सही स्रोत इनको दे, सही माध्यम से इनको आगे ले जाए। तो इसलिए मुझे ऐसा लगा, इसलिए मैंने इनका नाम लिखा। देखिए शुभम विद्यालय का स्वस्थ एवं चंचल विद्यार्थी है, मतलब स्वस्थ है। शुभम जो है क्रिकेट खेलना बहुत पसंद करता है, क्योंकि विद्यालय में खेल प्रतियोगिता में क्रिकेट हमेशा अव्वल आता है तथा खेल में इसकी रुचि हमेशा चर्चा होती है। शुभम हमेशा खाली समय में क्रिकेट खिलाड़ियों की जीवन पढ़ता है तथा प्रेरणा लेता है। मैंने इसको देखा इस तरह की गतिविधियां करते हुए, इसलिए मैंने इसका लिखा। नेक्स्ट है आपका खेल में इसकी चर्चा या खेल में इसकी रुचि प्रमाण इस प्रकार मतलब पहचान की गई। जैसे पहला, विद्यालय में आयोजन खेल प्रतियोगिता में हमेशा भाग लेना। दूसरा है खेल में उत्सुकता प्रदर्शन करना, खाली समय में हमेशा कुछ ना कुछ खेल कूद के खेल कूद करते रहना या उसके बारे में पढ़ते रहना। तो ये चीज़ें जो है इसमें पहचाना गया। अब सेवन जो है, अब नृत्य, नृत्य मतलब डांस करना। मानसा कुमारी जो कि चालीस रोल नंबर है, प्रथम वर्ष की बच्ची है, राजापुर कॉलोनी से आती है। तो इसमें मैंने देखा कि यह हमेशा जो है चंचल बच्ची है, यह हमेशा डांस करती रहती है और इसको जो है नृत्य करना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसका नाम यहाँ पर लिखा है। तो इसमें देखिए कैसे पहचाना गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं कैसे लिखा हुआ है। इसमें क्या क्या पहचान, देखिए विद्यालय में सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लेना तथा नृत्य करने में करने में सभी को अपनी मन को आकर्षित कर लेती थी। अच्छा नृत्य करती थी तो मन को आकर्षित करेगी ही। नृत्य में उच्च प्रदर्शन करना मतलब अच्छा प्रदर्शन करती थी और नृत्य के बारे में बार बार प्रश्न पूछना, बहुत सारी जानकारी रखना और नृत्य के लोगों के बारे में जानकारी रखना, ये सभी चीज़ें जो है इसमें थी। तो मुझे ऐसा लगा कि इसमें सच में यह नृत्य करने में जो है माहिर है, इसका सह-शैक्षिक गतिविधि यही है। सह-शैक्षिक गतिविधि मतलब इंडोर आउटडोर आ सकते हैं, नाचना गाना बजाना कबड्डी खेलना, जो भी आप लिख सकते हैं वो आ सकता है। फिर आपका कबड्डी के आगे जो कि गोलू कुमार रोल नंबर कक्षा एट है, क्लास सॉरी यहाँ रोल नंबर एट है, कक्षा फाइव सिक्स के हैं, एड्रेस शिक्षा शिक्षा कॉलोनी सोनपुर। इसमें मैंने देखा कि यह जो है बहुत स्वस्थ और मजबूत बच्चा है, वह खेलना पसंद करता है, खेल कबड्डी की संपूर्ण जानकारी इसको पता है तथा विद्यालय में सबसे अच्छा कबड्डी गोलू खेलता है तथा कबड्डी के खिलाड़ियों के बारे में जानकारी इकट्ठा करता है तथा उसे प्रेरणा लेता है। ये मैंने इसको देखा और इसके कॉपियों में देखा कि बहुत सारे क्या किया कि चित्र चिपकाया हुआ था, जानकारी रखा था, इसलिए मैंने इसका यहाँ नाम लिखा। तो इसी तरह आपको विद्यालय में जो है वैसे बच्चे का नाम लिखना है जो कि हर एक चीज़ में माहिर हो। विद्यालय के साप्ताहिक खेल में भाग लेना, खेल में उच्च प्रदर्शन करना, खेल तथा खिलाड़ियों के नाम एवं जानकारी रखना, इसीलिए यहाँ लिखा। खिलौना बनाना, आप देखिए खिलौना बनाना कहने का अर्थ है कि ये भी एक सह-शैक्षिक गतिविधियां है, आगे चलकर इसमें भी बेहतर किया जा सकता है। राजू कुमार जो कि कक्षा फाइव के बच्चा है, चौबीस रोल नंबर है, रमना फील्ड सोनपुर से आता है। विद्यालय में कई बच्चे हैं परंतु यह बच्चा विभिन्न प्रकार के खिलौना बनाने में निपुण है, मतलब अच्छा है। यह कागज, बांस, लकड़ी आदि का सहायक से जो है खिलौना बनाता है। इस तरह से सह-शैक्षिक पक्ष की पहचान निम्न प्रकार एवं आधार पर की गई है। नेक्स्ट है, विद्यालय में जब भी खाली समय मिलता है तो वह अपने खिलौने से खेलता है। साप्ताहिक कार्यक्रम में विभिन्न खिलौने को प्रदर्शन कर बच्चे को खिलौने से परिचित कराता है। इसलिए जो है इसमें खिलौना बनाने की प्रकृति है और यह अच्छा अच्छा खिलौना भी बनाता था। इसलिए जो है बच्चे में गुण होते हैं, हर बच्चे में कुछ ना कुछ गुण होते हैं। अब दसवां बच्चा जो है रागिनी कुमारी है, जो कि सिलाई में जो है एक्सपर्ट है।
सिलाई करना इसको अच्छा लगता है और बहुत तरह के जो है कार्य में यह सफल है। जैसे कि विद्यालय के एक शिष्ट बालक है, वो अपने द्वारा सिले गए कपड़ा पहनती है। सिलाई में बच्चे को रुचि को निम्न प्रकार पहचाना गया। कैसे? वो अपने द्वारा जो है सिले विद्यार्थी पोषण पहनती है। और क्या है यहाँ पर देखिए, अपने बच्चों में अन्य बच्चों में जो है विद्यालय पोशाक के सिल कर देना, कपड़ों को विभिन्न डिजाइन का प्रयोग कर रहा है, डस्टर बनाना, ये सभी कार्य यही करती है। तो इसमें लगा कि ये जो है सिलाई में एक्सपर्ट है। अब जो है आपको निष्कर्ष निकालना है। ये दस बच्चों का आपने कर लिया अवलोकन सहशैक्षिक गतिविधियों का। अब देखिए, उपयुक्त सहशैक्षिक क्रियाओं का आकलन एवं विश्लेषण करने से हमें यह निष्कर्ष पहुंचता है कि बच्चे के बौद्धिक विकास के लिए शैक्षिक क्रियाएं जितना आवश्यक है उतना ही जो है शारीरिक, मानसिक, शारीरिक, सामाजिक, चारित्रिक, नैतिक विकास के लिए सहशैक्षिक गतिविधियों का जो है होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि बच्चे सहशैक्षिक गतिविधियों के माध्यम से बहुत कुछ सीखते हैं और साथ ही साथ भावी जीवन के निर्माण में भी जो है इनका सहायता मिलता है। क्योंकि सहशैक्षिक गतिविधियों के माध्यम से हम लोग बच्चों के विभिन्न कौशलों की पहचान कर सकते हैं और सहशैक्षिक क्रियाओं बच्चों की सृजनशीलता बनाता है। इसी के माध्यम से जो है सर्वांगीण विकास संभव हो पाता है। इसलिए जो है बच्चों के सहशैक्षिक विकास में जो है एक शिक्षक जो है काफ़ी योगदान देता है। और मैंने जो है आपको बताया कि यहाँ पर सहशैक्षिक गतिविधि किसे कहते हैं, उसका उद्देश्य बताया, उसका क्यों महत्व है। उसके बाद मैंने विद्यालय में दस बच्चों का सहशैक्षिक गतिविधियों का अध्ययन किया था, जो कि मैंने क्रिया क्रिया पहले नीति बनाया, योजना बनाया, फिर उसका धरातल पर यूज किया, तब जाकर जो है इतना आया। तो इस तरह से जो है आप फाइल बना सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो अपने दोस्तों के साथ जरूर इस वीडियो को शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।